Jharkhand का जनादेश आ चुका है और 24 साल के Jharkhand में कई जनता ने किसी को इतना प्रचंड बहुमत नहीं दिया था। छप्पन सीटें जीतकर इंडिया अलायंस ने Jharkhand की राजनीति में एक तो उस इतिहास को दोहराया जहां कहा जाता था कि Jharkhand में सरकारें रिपीट नहीं करती। दूसरा, उस बात पर इस जीत ने मुहर लगाया है कि कामकाज को Jharkhand ने सर आंखों पर बैठाया। हमारे साथ Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी गुलाम अहमद मीर, जिसने कांग्रेस को फिर से अपने परफॉर्मेंस को रिपीट करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, वो मौजूद है। हम उनसे सीधे जानेंगे कि इस ये जीत, गठबंधन की जो जीत है, वो क्या संदेश देता है।
आ, शुक्रिया। मैं तो आपके चैनल के माध्यम से सबसे पहले इस कठिन चुनाव में कामयाबी हासिल करने के लिए, और वो भी खूबसूरत कामयाबी, सबसे पहले Jharkhand की जनता को और फिर उन सारे वोटर्स को जिन्होंने इस जमहूरी मेले में वोटिंग में हिस्सा लिया, और उसके बाद अपने सारे गठबंधन के कार्यकर्ताओं ने जिन्होंने मतलब बिल्कुल भी बीजेपी ने कोशिश की हमको हमारे रास्ते भटकाने के लिए, मगर ना हमारा कोई लीडर, ना हमारा कोई वर्कर, ना वोटर उस ट्रैक से भटका। तो इसलिए उनको सबसे पहले बधाई देना चाहूँगा। दूसरी बात यह है कि हम पहले से, जैसे चुनाव हुआ तो हम पहले से ही तय कर चुके थे कि हमने दो ही पार्ट्स में इस चुनाव को आगे लेना है। और इस बात की खुशी थी कि डिस्टर्बेंसेस के बावजूद, कुछ नेचुरल डिस्टर्बेंसेस जो कोविड की थी, कुछ मैन मेड डिस्टर्बेंसेस जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने दोस्तों ईडी सीबीआई के ज़रिए यहाँ नाच गाना किया, उस डिस्टर्बेंस के बावजूद भी हमारी गठबंधन सरकार यूनाइट रही और लोगों के लिए डिलीवर करने की कोशिश की। जो कुछ प्रोग्राम हमने आगे बढ़ाने का काम किया और हमने देखा चुनाव में उसने लोगों के दिल पर असर डाला। और सबसे बड़ी बात, 50 परसेंट आबादी महिलाएं, बहनें जो हैं, उनको हम नहीं कहते हैं कि कोई इतना इतना बड़ा रकम दिया तो उनका बस सब कुछ हो गया, मगर एक सम्मान, एक रिकॉग्निशन लगा पहली बार Jharkhand के महिलाओं 50 परसेंट आबादी को कि कोई तो सरकार है जिसने हमें सम्मान की उस रेखा पर लाया। तो उसका हमने देखा बराबर चुनाव के दरमियान, पोलिंग के दरमियान उसका रिस्पांस भी मिलता रहा। और दूसरी बात, जो सबसे अच्छी बात मैं मानता हूँ और जनता भी मान क्योंकि रिजल्ट रखा है कि हमने अगले पांच साल के लिए एक रोड मैप दिया, एक ट्रैक दिया और प्रो पीपल, और उस बात लोगों मतलब यही जमात है, यही गठबंधन है जिसने हमारे लिए तकलीफ कुछ इनिशिएटिव लिए, यही हमारे लिए कुछ अच्छा करती है। दो चीजों के लिए हमने चुना, कुछ कई सारे दूसरे लोग कि चुनाव को हम करके मतलब सातवें आसमान पर ले और उन पर ना आना रहा। उन्हें जरा ये नहीं मतलब कोशिश की कि हम भी 11 साल से देश को चला रहे हैं और उसी देश का हिस्सा Jharkhand भी है, गरीब रियासत है। हम लगातार सवाल पूछते रहे यहाँ के गरीबों के छत बनाने के लिए जो आपकी स्कीम है, जो कांग्रेस पार्टी की बनाई हुई स्कीम है, और उसको आपने बंद कर दिया। Jharkhand में बिना छप छपर के लोगों को छोड़ दिया, उसका कोई जवाब नहीं दिया। हमने लगातार ये सवाल उठाया कि एक लाख छत्तीस हजार करोड़ Jharkhand की आम जनता का पैसा आपकी किटी में है, उसको वापस करते, कम से कम आज यही कहते कि मैंने वो पैसा वापस दिया, तब जाकर गठबंधन सरकार ने ये चीज़ें करी, वो भी नहीं दिया। तो ये कुछ जायज़ सवालात थे जो जनता की तरफ से, कोई ना हेमंत सोरेन के घर के सवाल थे, ना कांग्रेस पार्टी के घर के सवाल थे, तो उनका वो जवाब देने में असफल हुए, वो जनता ने वाज किया।
सर, एक बड़ा सवाल इस चुनाव में उभर कर आया था, लोग ये कह रहे थे कि कांग्रेस कमजोर कड़ी बनकर निकलेगी, लेकिन कांग्रेस ने तो उतना ही साथ दिया जितना पिछली बार थे, कुछ एक सीट आप मामूली अंतर से भी हारे। और दूसरा एक सवाल इसी में मेरा है कि कांग्रेस ने अपने स्टाइल से चुनाव लड़ा, लेकिन बीजेपी ने जितने लीडरशिप को Jharkhand में लगाया, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, स्टेट के सीएम, एक स्टेट के केंद्रीय मंत्री यहाँ इंचार्ज बनाकर तीन महीने से, ये हार किसकी है?
कांग्रेस में एक मैकेनिज्म है, हाव भाव तो उतना है जितना होना चाहिए और वो हमने यहाँ भी किया, मगर एक मैकेनिज्म इवॉल्व है कंटिन्यूअसली चुनाव प्रक्रिया के लिए। वो कोई यहाँ डिक्लेयर चुनाव हुआ तो हम शुरू करें ऐसा नहीं है, वो कंटिन्यूअस पीछे से चल रहा था। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के डिज़ाइन प्रोग्राम थे, डिज़ाइन यूनिट्स थे, उन्होंने असेंबली लोकसभा चुनाव से पहले भी काम शुरू किया था और कंटिन्यू यहाँ पर करते रहे। और दूसरी बात, मुझे जो यहाँ खूबसूरती लगा, मैंने चुनाव के दरमियान भी आपको कहा, आपने हरियाणा की मिसाल रखी, मैंने कहा यहाँ हरियाणा नहीं होगा, क्योंकि हरियाणा में पहले अपने लोगों में जो वहाँ के स्टेट लीडर्स है उनमें अनबन था और बंटवारे को लेकर डिस्ट्रीब्यूशन ये परेशानी थी। यहाँ तो एक नेचुरल प्रोसेस में हमने कैंडिडेचर को आगे बढ़ाया और सारी स्टेट की लीडरशिप, मतलब मेरे ख्याल से किसी से दबे कुचले कोई भी फैसला नहीं लिएगा। हम तो अक्सर बेशतर बैठते गए, चाहे छोटी बैठकें हुई बड़ी बैठकें हुई, मगर जो वक्ती तौर चीज़ें थी उनको सबको ऑन बोर्ड और सारी टॉप लीडरशिप उसमें इन्वॉल्व थी। और उससे भी बड़ी खूबसूरत चीज़ मैं आपको बता दूं, इसलिए आपको दिख नहीं रहा था, यहाँ हमारे सुबोध कांत शाही जी है, देश के नेता है और इनसे मतलब इनको पूरा देश Jharkhand देख रहा था। मगर जब हमने एक फार्मूला बनाया कि हर लीडर पहले अपने घर को फिर अपने मोहल्ले को, फिर अपने गांव या पंचायत को, फिर अपनी विधानसभा, अगर उसको मिली हो तो डायरेक्टली वो डील करेगा, अगर उसको गठबंधन में नहीं मिली तो दूसरे गठबंधन के साथी को मदद करेगा। और ये फार्मूला हमने कांग्रेस में जारी किया, इसीलिए आपको ज़्यादा हवा पानी नहीं दिखाई दिया कि यहाँ का आदमी चतरपुर नहीं दौड़ रहा है, चतरपुर का पाकुड़ नहीं दौड़ रहा है, पाकुड़ का सिमडेगा नहीं दौड़ रहा है। सबको अपने अपने लोकल एरिया में हमने काम करने का दिया। तो मुझे लगता है उससे भी संजीदगी आई।
सवाल जो Jharkhand की जनता जिसका जवाब जानना चाहती है, नई सरकार की ताजपोशी कब करवा रहे हैं?
जितना जल्द हो सके, इसलिए नहीं कि कोई डर, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और ये हमारी मतलब ड्यूटी भी है कि अब जब जनता ने इतना कंफर्टेबल, इतना मजबूत मैंडेट दिया कि हम नहीं चाहते हैं कि हमारी किसी मतलब अनबन या हमारी किसी क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा उसको लेकर हम टाइम वेस्ट करें। तो हमें यूनाइटेडली होकर के जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सरकार फॉर्मेशन करना चाहिए। जो हमारे प्रोग्राम शुरू किए हैं या जो हमने नए कमिटमेंट किए उस डायरेक्शन में हम काम करना शुरू करें जितना जल्दी हो सके।
नए विधायकों को भी बुलाया गया है और कल शायद संयुक्त रूप से बैठक, विधायक दल की बैठक भी है।
कई कई लोगों ने कल ही से कहा था कांग्रेस विधायकों को प्रोटेक्ट कर रही है, उधर ला रही है, इधर ला रही है, वो तो मीडिया का एक खेल है। बट कोई कल नहीं बुलाया गया था, कोई आज भी नहीं बुलाया गया था, अभी शाम तक जब तक
नहीं, मेरा कहना सर कि कल बुलाया गया है विधायक दल कल।
उसी परिप्रेक्ष्य में आपको कल से क्या कहा जा रहा था सब बनाया जाता। आज अभी आपके आते ही हमने मैसेज किया है अपने नए चुने हुए विधायकों को कि वो आराम से आए, कल सुबह हमारी विधायक दल की मीटिंग होगी। क्योंकि आपने पूछा सवाल कि कब होगा, हम तो पहली प्रक्रिया दे रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके, तो अर्ली से अर्ली बेस्ट है कि कल <laughs> हम विधायक दल की मीटिंग करेंगे और कल बारह एक बजे हमारी गठबंधन के विधायकों की मीटिंग होगी। जो वहाँ पर हमारा प्रोसीजर है वो पूरा किया जाएगा। हम लीडर चुनेंगे गठबंधन का, हम अपना समर्थन भी देंगे ताकि वो फैसिलिटेट हो कि वो राजभवन तक रुख करे। फिर राजभवन और मुख्यमंत्री जाने कौन सा टाइम कौन सा डेट उनको मिलता है, वो अगली सरकार बनाने की प्रक्रिया पूरी करे।
सुना कांग्रेस प्रभारी को साफ कहा बहुत जल्द नई सरकार की ताजपोशी होगी। कल कांग्रेस ने अपने विधायक दल की भी बैठक बुलाई है, संयुक्त बैठक गठबंधन विधायक दल की भी है, जिसमें प्रक्रिया के तहत हेमंत सोरेन फिर से नेता चुने जाएंगे और राजभवन में दावा पेश होगा, फिर राज्यपाल तय करेंगे कि मुख्यमंत्री किस दिन शपथ लेना चाहते हैं। सहयोगी गुड्डू के साथ Vipin Upadhyay, news eleven Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।